हेलो दोस्तों, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। त्योहारों का सीज़न आ रहा है, इसलिए घर में तरह तरह की मिठाइयाँ बनाई जाती हैं। इसलिए मैं आज आपके साथ एक नई तरह की मिठाई की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये एक बिल्कुल नई तरह की मिठाई है, जो टेस्टी होने के साथ साथ आसानी से बन भी जाती है। चलिए फिर आज की त्यौहार स्पेशल मिठाई बनाते हैं। आज की मिठाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है। ये गाय का दूध है। इसका हमें छेना तैयार करना है, इसलिए इसमें एक उबाल आने देंगे। दूध में अब उबाल आ चुका है, इसे एक मिनट तक पका लेंगे। अब दूध को थोड़ा ठंडा करेंगे, इसलिए इसे किसी भी बड़े चम्मच या करछी से इसी तरह हिलाते रहें, जिससे ये थोड़ा ठंडा हो जाए। दूध को फाड़ने के लिए घोल तैयार किया है, जिसमें चार चम्मच विनेगर और चार चम्मच पानी लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाहे तो विनेगर की जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं। अब दूध थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब इसमें विनेगर और पानी का जो घोल बना के रखा था उसे थोड़ा थोड़ा डालते जाएँगे और इसी तरह दूध में अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। विनेगर का घोल इसमें एक साथ नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। अब ये दूध फटने लग गया है। जब भी दूध का छेना बना रहे हों, दूध को थोड़ा ठंडा करके ही इसे फाड़ना है। इससे छेना बिल्कुल सॉफ्ट बनता है। अब ये दूध अच्छे से फट चुका है। इसका पानी भी हल्का ग्रीन हो गया है। अब इसे छान के छेना और पानी अलग कर लेंगे। इसे छानने के लिए एक बोल में बड़ी सी छन्नी रखेंगे और उसके ऊपर इस तरह से कॉटन का कपड़ा रखेंगे और सारा फटा हुआ दूध इसमें डाल देंगे। अब चारों तरफ़ से कपड़े को पकड़ के इसकी पोटली बनाएँगे और इसके अंदर का सारा पानी निकाल लेना है। इसलिए इस पोटली को हल्का हल्का प्रेस करना है। अब इसके पानी को अलग कर लेंगे। अब फटे हुए दूध के छेने को दो तीन बार साफ़ पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इसमें जो विनेगर या नींबू के रस का घोल डाला था वो अच्छे से निकल जाए। और एक एक बार धोते हुए इस तरह पोटली बना के हल्का हल्का प्रेस करेंगे। इस प्रोसेस को दो से तीन बार करना है। लास्ट में धोने के बाद अब इस पोटली को थोड़ा दबा के प्रेस करें ताकि इसके अंदर का पानी अच्छे से निकल जाए और इसे पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देना है ताकि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा वाटर हो वो भी थोड़ा निकल जाए। अगर चाहे तो हल्की वजनदार चीज़ इसके ऊपर रख सकते हैं। अब इसकी चाशनी बनाएँगे। चाशनी बनाने के लिए एक चौड़ा बर्तन लेंगे और इसमें तीन कप पानी डालेंगे। ये हाफ़ लीटर पानी है। अब जिससे पानी मापा था उसी कप से एक कप चीनी डालेंगे। वज़न में ये चीनी 180 ग्राम है। इसमें मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब चीनी घुलने तक इसे इसी तरह पकाएँगे। चीनी मेल्ट होने के बाद अब इसमें दो कुटी हुई इलायची डालेंगे और इस चाशनी को दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। इसकी एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इस छेने को एक चौड़े बर्तन में निकालेंगे। अभी ये छेना दानेदार है।
और हार्ड भी, इसलिए इसे हाथ की हथेलियों से इस तरह मसलेंगे। इसे हमें पाँच मिनट तक ऐसे ही मसलना है ताकि ये स्मूथ डो बन जाए। जितना इसे मसलेंगे उतना ही स्पॉन्जी रसगुल्ला बनता है। अब ये स्मूथ डो बन चुका है। अब इसमें आधा चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे और दो से तीन ड्रॉप जेल फ़ूड कलर। यहाँ पर मैंने पीच कलर लिया है और फिर से इन दोनों को डो में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कलर डालने से ये काफ़ी अट्रैक्टिव दिखता है। फिर से दो मिनट के लिए इसे हथेलियों से इस तरह मसलते हुए मिक्स करेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसके छोटे छोटे गोले बनाएँगे। अंगूरी रसगुल्ला बना रहे हैं, इसलिए गोले छोटे छोटे लेना है, क्योंकि बाद में चाशनी में पकने के बाद ये डबल हो जाएँगे। इस तरह से इनके बिल्कुल छोटे छोटे गोले बना लेने हैं। छेना अगर परफेक्ट नहीं बना है तो ये गोल भी नहीं होगा और चाशनी में डालने के बाद फूट भी जाएगा। इसलिए स्पॉन्जी रसगुल्ला बनाने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात इसके छेना बनाने की होती है। इन्हें इसी तरह से गोल कर लेंगे। अब एक एक करके इन्हें उमलती हुई चाशनी में डालेंगे। इन्हें डालते समय गैस की फ्लेम हाई होनी चाहिए और एक एक करके ही डालें, इकट्ठा डाला तो ये आपस में चिपक जाएँगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे भी मैं आपके साथ ऐसी नई नई रेसिपी शेयर करती रहूँ। इन्हें चाशनी में डालने के बाद थोड़ा सा बर्तन हिला लें ताकि ये कहीं पे चिपके ना हो और ढक्कन रखने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ऐसे ही पका लें। पाँच मिनट हो चुके हैं, ये फूल के डबल हो गए हैं। इन्हें उमलने के बाद इसमें पानी कम हो गया है। अब इस बर्तन के साइड से थोड़ा थोड़ा गर्म पानी डालेंगे। इसमें हमें गर्म पानी डालना है। गर्म पानी डालने से इसका कुकिंग प्रोसेस रुकता नहीं है, जिससे ये हार्ड नहीं होते। और अब इस पर ढक्कन रखने के बाद चार मिनट के लिए फिर से पका लेंगे। अब ये फूल के डबल हो गए हैं। अब इन्हें निकाल के पूरी तरह ठंडा कर लेंगे और इन्हें ठंडा होने के बाद ही आगे का प्रोसेस करेंगे। सॉफ्ट सॉफ्ट स्पॉन्जी अंगूरी रसगुल्ले बन के तैयार हैं। आप इन्हें ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। अब एक बोल में डेढ़ कप डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे। वज़न में ये 150 ग्राम है। अब इसमें हाफ़ कप कंडेंस मिल्क डालेंगे। ये होममेड कंडेंस मिल्क है। वज़न में ये 50 ग्राम है। अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अगर ये थोड़ा ड्राई लग रहा है तो एक दो चम्मच कंडेंस मिल्क और ऐड कर सकते हैं। इसका बिल्कुल एक सॉफ्ट डो तैयार करना है। आप चाहे तो हाफ़ कप मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें दो से तीन ड्रॉप वैनिला एसेंस डालेंगे। आप अपनी पसंद से कोई भी एसेंस इसमें यूज़ कर सकते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा और सॉफ्ट हो जाए। अब रसगुल्ला भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इस कोकोनट मिक्सचर का छोटे छोटे लड्डू बनाएँगे और लड्डू बनाने के बाद इसे दोनों हाथ की हथेली पर रख के इस तरह फ्लैट कर देंगे और इसके बीच में एक अंगूरी रसगुल्ला रखेंगे और इस तरह से चारों तरफ़ से इसे पैक कर देंगे और इसे अच्छे से गोल कर लेंगे। इसके अंदर अंगूरी रसगुल्ले की स्टफिंग करते समय पूरा रस नहीं निकालना है। ये देखिए, ये अच्छे से गोल हो चुका है। अंगूरी रसगुल्ले की स्टफिंग करते हुए सारी मिठाई बना लेनी है। कोकोनट का डो ज़्यादा बड़ा नहीं निकालना है, इससे ये ज़्यादा बड़े भी बन सकते हैं। ये एक बिल्कुल नई तरह की मिठाई है। इस समय के त्यौहार में आप ज़रूर बनाएँ।
यकीन मानिए सबको बहुत पसंद आएगी। स्टफ्ड कोकोनट लड्डू या छेना स्टफ्ड मिठाई बन के तैयार है। अब इस लड्डू या मिठाई की कोटिंग करेंगे। इसके लिए एक चौड़े बर्तन में हाफ़ कप डेसिकेटेड कोकोनट लेंगे। अब इसमें तीन से चार ड्रॉप फ़ूड वाला पीच कलर डालेंगे। आप अपनी पसंद से कोई भी कलर ले सकते हैं और इसे इसी तरह हाथ से मिक्स करेंगे ताकि कोकोनट कलर को एब्जॉर्ब कर ले। इसे मिक्स करते समय हमें पानी की एक भी बूंद नहीं डालनी है। इससे डेसिकेटेड कोकोनट गीला और चिपचिपा हो जाएगा। इसमें कलर इसी तरह हाथ से मिक्स करना है। अब इसमें अच्छा सा कलर आ गया है। अब इन लड्डुओं के ऊपर इस कलरफुल डेसिकेटेड कोकोनट की कोटिंग करेंगे। इस मिठाई या लड्डू को इस पे चारों तरफ़ से घुमाना है, जिससे ये मिठाई के ऊपर अच्छे से चिपक जाए। इस तरह से सारे लड्डुओं के ऊपर इसकी कोटिंग कर लेंगे। स्टफ्ड कोकोनट लड्डू या मिठाई बनके तैयार है। इसे मैं एक तोड़ के दिखाती हूँ कितने टेस्टी लग रहे हैं। मेरी आज की रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज की मेरी बनाई हुई रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें, ताकि आगे भी मैं आपके साथ ऐसी नई नई रेसिपी शेयर करती रहूँ और आप भी इसे घर में बनाएँ और इन्जॉय करें।